सलमान चे में अता भेट गे उनी तालो है सदीच्चा भेट होती आणि ये इता फाइरिंग जाल ये आरूपी ना पुंबई पोलिसा नी ताथकार एरेश के लिला है काल भूज मदून एक विकी गुपता आणि सागर पॉल या दोगाना एरेश के लिले भूज मदून ते बिहार चे राना रे आहे पोलिस चंपारन मदले आणि पोलिसानी 25 तार के पर इन पोलिस कश्टडी गेत ले लिया है त्याना एंट्रोगेट करता है त्याचा तुन पूर्ण चवकशी चवकशी तुन सर्व सत्य बाहर एल आणि पूर्ण चवकशी अगदी मडा परियंत त्याची चवकशी केली जाहिल त्याच प्रकार्ची पोलिस आयुकत आनि पोलिसाना दिलेले आहे त्याचा मागे कोन आहे त्याला पूर्ण पने तित परियंत पोलिस शोद गेतील चवकशी मडे आणि कटोर कारवाई पोलिस तेचा और करतील या पूरे आशा प्रकार्ची हिंनबद कुना लई खरता कामाने आशा प्रकार्ची जरप वोलिस थै और बसाउथील आनि त्याज बरह बर त्याज बर्बर स Almान खान चा नातेवाई काना सलमान ला पोलिस सुरक्षा वाडवनेचा सुचना पोलिस आयुकता नमी दिलेले आहे क्या प्रमाने उटलाई परिशिती मेदे सलमान खानला मी भेटलो तेला सांगितला दिलासा दिला सरकार सलमान चा पाटीशी उबाई परिवार चा पाटीशी उबाई सरकार ची जबाबदरिया है तेंचे सुरक्षे ची आणि पुना या ठीकानी अश्या प्रकार्त धाड़स कुनी खरूने चैची सर्वकाल जी सरकार गें सलमान का क्या रिएक्षन था आपके साथ है जब यह हदसा हुआ था तब मैंने पुलीस कमिशनर को तुरंट सुबही सुचना दी थी जल से जल यह पुलीस करवा ही करें और इंको एरिश करें तो कली इनको भुज में से एरिश हुआ है दोनों को विकी गुपता और एक सागरपाल जो चमबारन बिहार के है उनकी पुलीस कस्टड़ी है अभी और पुलीस कस्टड़ी में पूरी तर पुश्ताच होगी और इसकी पूरी जड़ तक यह केस जानी चाहिए और जो भी इ आएसी हिम्मत मुंबई में किसी के ओपर ना करें ऐसा पुलीस कारवाई करने का इस तरह से लेकिन क्या इस तरह से लॉरेंज विष्णोई गैंग फिर से एक जो वेक्यून क्रियेट हुआ है उसको भरने की कोशिश से इस तरह से कर रहा है कैसे इसमें लगान लगे यह महा खरें ऐसी कारवाई पुलीस करेगी यह मुंबई पुलीस है यह महरास्ट यह या किसी की दादागिरी हम चलने नहीं देंगे और किसी भी नागरी को कोई भी तकलिब देने के काम करेगा यह सल्मान तो एक हमारा बहुत बड़ा फिल्म इंदेश्टी में बहुत इपुलर फेस है और उसके परिवार की जिम्मेदारी भी हमारी है सरकार की है और यह ऐसी कोई ग्यांग वांग यहाँ पर चलेगे नहीं किसी की दादागिरी या मुंबई महाराष्टर में हम चलने नहीं देंगे और यह जो पकड़े हुए है उनसे पुछता शुरू है यह जड़ तक पूरी इंक्वारी जाएगी जो भी इसमें शामिल है जो जो उसके पर कड़ी कारवाई होगी और इसके अंदर सल्मान को पूरी तरह सुरक्षा देने का देनी की सुचना मैंने पुलिस कमिशनर को दिये उसके परिवार को भी सुरक्षा देनी की सुचना दिये और बिलकु करना चाहता कि पिछले सरकार में क्या क्या हुआ है मैं इस हाथसे का फायरिंग का समर्तन नहीं कर सकता हूँ यह जो भी उनको उखाड के फेकेंगे हम जो भी गैंग इसमें आई है पूरी तरह जड़ से उखाड के फेकने का काम हमारी पुलीस करेगी और बिल्कुल यह विपक्ष के बारे में मैं निच्छी तरुप से बताऊंगा उनको पूरी तरह यह खाड के फेक देंगे और उनको पूरी गैंग को मिट्टी में मिला देंगे ऐसी हमारी पुलीस है और ऐसी हमारी सरकार है यहाँ पर किसी ने भी हमारे महाराष्ट के मुंबई के जंता के खिलाब आख उटाने की कोशिश की तो उसकी जगह उसको दिखा दी जाएगी करना चाहिए कि तुरं कुछी घंटों में आरोपी को पकड़ा गया है और आरोपी को पकड़ा गया है इंट्रोगेट करेंगे उसमें जो भी शामिल है उसको पूरी तरह मिट्टी में मिला देंगे उखाड के फिक देंगे ता मुख्य मंत्र एकना चिंदी आनी सलमान खान ची भेड़ गेते लिया है सलमान खान येच्छे आनी तेचक पुदूंग भियांचा सुरक्षे ची जबाबदारी ही सरकार्थी असा मुख्य मंत्रा नी मटलाई मुंबाई आनी महाराश्टात कुणाची दादा गिरी सहन तरणार माही असा ही मुख्य मंत्रा नी मटलाई